आज का वीडियो दोस्तों सबको पसंद आने वाला है, क्योंकि मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए गर्मियों की सबसे शानदार भरपूर स्वाद वाली कटहल की मज़ेदार सब्जी। वैसे तो कटहल की सब्जी आपने कई बार घरों में बनाई होगी, लेकिन आज की वीडियो में स्पेशल कटहल की सब्जी मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये कटहल की सब्जी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमने यहाँ पर एक कटहल लिए हैं। इसे दोस्तों अलग-अलग राज्यों में और कई नाम से जाने जाते हैं, जैसे असमिया में कोठाल, चक्का में मलयाली, मराठी में फनास और भी कई नाम से जाने जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमने कटहल की सब्जी बनाने के लिए कुछ सामग्रियाँ लिए हैं। सबसे पहले दोस्तों हमने यहाँ पर कटहल को अच्छी तरीके से छीलकर धोकर साफ कर लिए हैं और इस कटहल को हम अच्छी तरीके से तेल में डालकर फ्राई करेंगे, तभी हमारे कटहल की सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। उसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पर आलू को अच्छी तरीके से ऊपरी की परत को छीलकर धोकर साफ कर लिए हैं और टमाटर लिए हैं। यहाँ पर दोस्तों हमने सबसे पहले लहसुन का पेस्ट, अदरक का पेस्ट और मीडियम साइज़ में कटे हुए प्याज और हमने फ्रेश धनिया पत्ती लिए हैं। और मसालों में दोस्तों हमने यहाँ पर सबसे पहले धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, जीरा पाउडर, गोल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर लिए हैं। और दोस्तों हमने यहाँ पर दो मसाले, मीट मसाले और गरम मसाले लिए हैं। इससे जो है कटहल की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इन्हीं सामग्रियों का प्रयोग कर कटहल की सबसे टेस्टी सब्जी बनाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों एक कुकर में हम पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद हम इसमें कटहल सभी डाल देंगे। और कटहल को डालने के बाद दोस्तों हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे और इसे हम कुकर को बंद कर देंगे और दो सीटी आने तक इसे पका लेंगे। दो सीटी लगने के बाद दोस्तों अब आप देख सकते हैं हमारे अच्छी तरीके से कटहल जो है पक चुके हैं। अब हम इस कटहल को एक अलग थाली में निकाल लेंगे। और यहाँ पर दोस्तों हमने कटहल को एक थाली में निकाल लिए हैं, यह अच्छी तरीके से पक चुका है। चलिए दोस्तों इसे अब फ्राई करने चलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और इस हल्दी पाउडर को अच्छी तरीके से तेल में हमें मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद उबले हुए इस कटहल को हम, हम इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद दोस्तों गैस का फ्लेम मीडियम करके अच्छी तरीके से इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें फ्राई कर लेना है।
दोस्तों, इस कटहल को हमें लगभग पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से हल्के ब्राउन कलर आने तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। दोस्तों, इसमें ब्राउन कलर आ चुके हैं। अब हम इसमें आलू भी डाल दिए हैं और डालने के बाद कटहल के साथ साथ हम आलू को भी इसमें अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और इसमें हम दोस्तों हाफ टी स्पून स्वाद अनुसार सिर्फ कटहल और आलू के स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि हमारे जो है कटहल और आलू जल्दी पक जाए। दोस्तों, हमने इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर दिए हैं। उसके बाद दोस्तों एक कुकर में सरसों तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम जीरा डालेंगे और जीरा में हल्के कलर चेंज होने के बाद अब हम इसमें तेज़पत्ता डाल देंगे। और तेज़पत्ता डालने के बाद यहाँ पर दोस्तों हमने गरम मसाला और इलायची क्रश किए और लाल मिर्च सभी इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से थोड़े चलाकर कलर चेंज होने के बाद इसमें हम मीडियम साइज़ में कटे हुए प्याज भी ऐड कर देंगे। और प्याज ऐड करने के बाद दोस्तों इसे हम अच्छी तरीके से गैस का फ्लेम मीडियम करके फ्राई करेंगे। ध्यान रहे दोस्तों, हमें प्याज को ज़्यादा देर तक बिल्कुल भी नहीं पकाने हैं, इसमें थोड़े कलर चेंज होने तक ही पकाने हैं, नहीं तो हमारे प्याज जला सा हो जाएगा। तो दोस्तों प्याज में हल्के कलर चेंज होने के बाद अब हम इसमें लहसुन का पेस्ट और अदरक का पेस्ट डाल देंगे और डालने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर इसमें भी थोड़े कलर चेंज होने तक हमें फ्राई कर लेना है। प्याज, अदरक, लहसुन को अच्छी तरीके से फ्राई करने के बाद इसमें हम मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गोल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर मसाले ऐड करने के बाद दोस्तों इसमें हम थोड़े पानी डालकर अच्छी तरीके से मसालों को इसमें हम पाँच मिनट तक भून लेंगे। इस मसाले को दोस्तों थोड़े थोड़े देर पर चलाते रहिएगा ताकि हमारे मसाले सटे नहीं। दोस्तों इसमें तेल छोड़ने के बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और नमक डालकर इसे अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स कर देंगे। दोस्तों अगर मसाले सटने लगे तो इसमें थोड़े पानी ऐड कर लीजिएगा। मसाले अच्छी तरीके से भुनने के बाद दोस्तों अब हम इसमें मीडियम साइज़ में कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से टमाटर को हल्के गलने तक मसाले में हमें भून लेना है। अब दोस्तों देख सकते हैं मसाले में टमाटर अच्छी तरीके से अब हल्के हल्के गल चुके हैं। अब हम इसमें दोस्तों कटहल की सब्ज़ी टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम मीट मसाला और गरम मसाला ऐड कर देंगे। और दोस्तों अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिए हैं और मिक्स करने के बाद दोस्तों हमारे मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। दोस्तों इसमें अपने अनुसार आप पानी कम बेसी ज़्यादा कर सकते हैं। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है और इसमें हम थोड़े कश्मीरी मिर्च डाल देंगे कटहल की सब्ज़ी का कलर बदलने के लिए। दोस्तों ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालिएगा, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। पानी में दोस्तों उबाल आ चुका है। अब हम जो कटहल और आलू को अच्छी तरीके से फ्राई करके रखे हुए हैं, अब हम इसमें इस स्टेप में ऐड कर देंगे।
अब देख सकते हैं दोस्तों, हमने कटहल और आलू को इसमें डाल दी है और इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे दोस्तों हम दो सीटी आने तक इस कटहल की सब्ज़ी को हमें पका लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम कुकर को बंद कर देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। दो सीटी लगने के बाद दोस्तों हम देख सकते हैं हमने ढक्कन हटा दिए हैं और इसमें हम फ्रेश धनिया पत्ती ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। दोस्तों अब हमारा यह कटहल की सब्ज़ी अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो गया है। दोस्तों देख सकते हैं इसका कलर भी अलग और बढ़िया दिख रहा है। दोस्तों इस तरीके से अपने घरों में एक बार कटहल की सब्ज़ी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। Thanks for watching this video.